आप देख रहे हैं यही वो तस्वीर है जो सामने रखे जाने की ये पूरी कवायद एंडिये की ये तस्वीर 38 दलों के नुमाइंदे मौझूद हैं जिन्होंने मिलकर प्रधान मंत्री का स्वागत किया एक बड़े से फूल माला के साथ और यहाँ पर आप देखे चिराग पासवान को गले लगाते हुए प्रधान मंत्री नजर आ रहे हैं चिराग पासवान जिन्होंने कई बार कहा कि वो तो हनुमान है और ये भी कहा गया कि बिहार में जो लास्ट एलेक्शन हुआ था उस दोरान नितीश कुमार की पार्टी को बहुत नुकसान चिराग पासवान की वज़े से हुआ था और यही वज़े है कि नितीश कुमार ने चिराग पासवान से दूरी बनाई और गटबंदन की वज़े आसे BJP को भी चिराग पास्वान से दूरी बनानी पड़ी लेकिन ये भरोसा हमेशा था चिराग पास्वान को कि आने वाले दिनों में वो NDA का हिस्सा होंगे और उन्हें जिस जगह की जरूरत है वो जगह भी NDA की और से ही उन्हें मिलेगी और यहां इन तस्विरों में भी कि भी नुमाइंदे आशोका होचल में ये मीटिंग चल रही है दिली में ये मीटिंग चल रही है एंड ये की एक बड़ी बैठक चल रही है अनुपम मिश्रा इस वक्त थमारे साथ मौजूर है अनुपम जब प्रधानमंत्री का स्वागत हुआ सभी राजनितिक दलों की ओर से सब एक जगे नजर आए एक भवी सी तस्वीर खिज गई यहाँ पर जिसे फोटो पॉलिटिक्स कहते हैं उसकी भी तस्वीर यहाँ पर बन गई चिराग पासवान को उन्होंने गले लगाया बाकी नेताओं सभी गर्म जोशिश मिले गर्म जोशिश मिले किसी से हाथ मिल आया किसी को नमस्कार किया लेकिन चिराग पासवान को गले लगा ले उन्होंने कि अधिकर पर जाता है कि अधिकर नहीं में पार रही है हम तक लिकिन यह देकि जीतमराम मांजी को भी प्रधान मंत्री ने उनका अभिवादन स्विकार किया तो तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं एक्स्क्रूसिफ तस्वीरे आप देखिए तमाम विपक्षी पार्टियां चुकल तक हम देखते थे कि बीजेपी पर निशाना भी साती थी वो भी नेता अब बीजेपी का साथ देते हुए नजर आ रहे हैं ऐसे में एक बड़ा जटका यहाँ पर कॉंग्रस पार्टी के लिए कहा जा सकता है और जो बाकी विपक्षी दल है वो भी एक बड़े जटके में कह सकते हैं ऐसे में तमाम जो राशनितिक दल है उनको आप देखिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी का स्वागत करते हुए गर्मजूशी के साथ में पी-म का स्वागत क्या गया और यह तस्वीरे की जाती है यह देखना काफी ज़्यादा है और क्या इस बैठक का दिश्कर्स निकलता है वो भी देखना काफी ज़्यादा एहम हो जाता है तो बीजेपी के लिए और यह वो तस्वीर जब प्रधान मंत्री का स्वागत किया गया फूलों का हार देखिए एक बड़ा सा हार एंडी एक गठबंदन में मौजूद राजनेतिक दलों की जो संख्या है उसके मुताबिक हार का आकार भी आप कह सकते हैं जैसे प्रधान मंत्री का स्वागत किया गया बीच में आप प्रधान मंत्री को देख रहे हैं प्रधान मंत्री सभी के तरफ अभिवादान सब का स् स्टरविंस की वज़े से नहीं आपाई चनाधार रखते हैं अपना एक वोट बैंक रखते हैं उन्होंने एंडिये की विचारधारा से प्रफावित हो करके वो एंडिये का हिस्सा बने हैं या एंडिये ने उनको अपने साथ लाने की कोशिश किये भारत के इंतापार आज से नहीं है इन अगर आप देखें तो सिर् विपक्षी एकता को मैं इसे चुचु को मुरब्बा देख रहा हूं और मैं आज भी इस बात को अच्छी तरह से कहता हूं कि जो यह जो अभी 24 के चुनावी चूले पे खांदानी की जो खिशली बन रही है वो खुर्चन साबित होगी इससे जादा कुछ नहीं है बहुत विपक्ष के गठ बंधन पर हमला करते हुए और NDA गठ बंधन को भरोसे मन बताते हुए इससे पहले प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने भी ट्वीट किया और उन्होंने भी यही लिखा अपने ट्वीट में कि NDA के सभी घटक दल दिल्ले में घटा हो रहा है इस बात की म ने तुमे NDA में 38 दल है इस बार शामिल हुए है जिनकी मीटिंग हो रही है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के अधक्षिता में इस मीटिंग की शुरवात हो चुकी है और यह तस्वीरें आप देख रहे हैं दूसरी तरफ एक तस्वीर बंगलूरू में भी जहां पर कॉं तो वारण से पहुझे यूवा चेतना प्रमुक रोहित कुमार सिंग ने विपक्षी एकता पर निशाना साधा रोहित कुमार सिंग ने कहा कि कॉंग्रिस प्रिश्टचार की जननी है और देश की जनता इनको मुह तोड़ जवाब देगी देश में सर्फ एक लहर है वो है म आज अमेरिका के संसद में मोदी मोदी के जैकारे लगए हैं आज फ्रांस अपने देश का सर्वुच पुरसकार सर्वुच सम्मान प्रधानमंत्री मोदी जी को दे रहा है आज देश और दुनिया में भारत माता का जंदा बड़े गर्व और फक्र के साथ लहर रहा है आज देश में सिर्फ एक ही लहर है मोदी लहर है और दूसरी तरफ ये तस्वीर हम आपको बैंगलूरू की दिखा रहे हैं जहां पर कॉंग्रिस के अंतरिमा द्यक्षिता सोनिया गांधी को आप देख पा रहे हैं ममता बैनर जी पश्यमंगाल की मुक्यमंत्री राहूल ग नखा गया है विपक्षी दलों के घड़ बंदन का तो दूसरी तरफ दिल्ली में एंडीय की मीटिंग हो रही है प्रधान मंत्री खुद इस मीटिंग में मौजूद है और एंडीय के सभी घटक दल के नेता भी मौजूद है इस मीटिंग में और आज ये तै हो जाएगा कि आखिर एंडीय का ये कुनबा एक तरफ तो शक्ति प्रदशन एंडीय का कुनबा कितना बड़ा है ये दिखाने की कोशिश दूसरी तरफ इन दलों के सामने एक रूड मैप भी तयार करने की रूप रेखा तै होगी कि आखिर दोजार चौबीस की लड़ाई में जब ये च गाहिर से बात है ये संदेश देने की कोशिश करेंगे कि 2024 का लक्ष मिल कर हासिल करना है दावे BCP की और से यही किये जा रहे है कि इस बार 2024 की जो लडाई है वो BJP ही जीतने वाली है, NDA ही जीतने वाली है PM मोधी पहले ही ये ट्वीट कर चुके हैं कि NDA सबसे भरोसे मन गठबंदन है और NDA को लेकर के उन्होंने आश्वस्त किया है सभी को तो यह जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोंदी इस वक्त आपको नजर आ रहे हैं रक्षा मंत्री राजनाथ सेंग, BJP के राश्रिय अदक्ष जेपी नडड़ा मौझूद है वही आप घटक दलों की अगर बात करें, तो एक नाच शिंदे आपको नजर आ रहे हैं केंद्री मंत्री नितिन गटकरी भी इस वक्त मौझूद हैं, इस मीटिंग में लोग जन्शक्ती पार्टी के दोनों गुट के नुमाइंदे यहां पर हैं एक तरफ चराग पास्वान जिन्होंने बैठक में जब वो शामिल होने के लिए यहां पहुँचे, तो यह कहा कि उनकी बातचीत लंबे वक्त से चल रही थी, बीजेपी के साथ यह बातचीत चल रही थी, एक रूप रेखा पर काम चल रहा था, वो रूप रेखा तयार हो जाने के बाद अब वो इस मीटिंग में शामिल होने के लिए आए हैं, तो दूसरी तरफ उनके चाचा भी इस मीटिंग में मौजूद हैं, यानि कि दोनों दलों को एक करने की शर्त रखी गई थी, बीजेपी की ओर से, कि 2024 के चुनाओं से पहले, दोनों दल एक साथ आ जा आज की मीटिंग में चिराग पासवान का यहां मौजूद होना, उनके चाचा का मौजूद होना ये बता रहा है कि बहुत हद तक बीजेपी अपनी बातों को मनवाने में काम्याब हुई है, 38 पार्टियों की हुंकार दिल्ली में तो वही 26 राज़ुनर्टिक दल एक साथ प्रधान मंत्री क्या कहते हैं और किस तरह से आगे की